Hello Friends, मैं Abhishek Joshi, electrical engineer in Birla group of companies. दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे कि इंडस्ट्रीज़ में प्रैक्टिकली CT Ratio का Selection कैसे किया जाता है। आप ये कैसे डिसाइड करेंगे कि किस एप्लीकेशन में आपको हंड्रेड बाय वन का CT लगाना है या किस एप्लीकेशन में आपको टू थाउजेंड बाय वन का CT लगाना है। ये कैसे डिसाइड होता है इंडस्ट्रीज़ में, ये आज मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि किसी भी CT के सेकेंडरी में या तो वन एम्पियर होता है या तो फाइव एम्पियर होता है। तो दो ही तरीके की CT आती है, या तो सेकेंडरी में वन होगा या सेकेंडरी में फाइव होगा। तो पहले ये समझिए कि ये कैसे डिसाइड करेंगे कि आपको आउटपुट में वन चाहिए कि आउटपुट में फाइव चाहिए। देखिए, जो CT के अक्रॉस जो भी आप मॉनिटरिंग डिवाइस लगा रहे हैं, यानी कि कोई मीटर लगा रहे हैं या प्रोटेक्टिव डिवाइस लगा रहे हैं, यानी कि कोई रिले लगा रहे हैं, तो ये डिवाइस अगर आपके CT के विद इन टेन मीटर रेंज में कनेक्टेड है तब तो आपका जो CT Ratio का Selection होगा उसका आउटपुट फाइव रहना चाहिए। और अगर आपके मॉनिटरिंग डिवाइस यानी कि मीटर्स और प्रोटेक्टिव डिवाइस यानी कि रिले, इसका जो डिस्टेंस है आपके CT के साथ ये दस मीटर से ज़्यादा है, तो उस केस में आप जो CT Ratio का Selection करेंगे इसका आउटपुट वन एम्पियर होगा। मान लीजिए आपकी जो मोटर है वो आपके सर्किट ब्रेकर से कुछ सौ डेढ़ सौ मीटर्स के डिस्टेंस पर है, तो अब आप अपने सर्किट ब्रेकर में जो एम मीटर लगाएंगे उसके लिए आप जो CT यूज़ करेंगे उसका आउटपुट आप वन यूज़ करेंगे। ऐसा CT यूज़ करेंगे जिसका आउटपुट वन हो, फाइव नहीं हो। तो डिस्टेंस पे डिपेंड करता है कि आउटपुट फाइव एम्पियर वाला CT यूज़ करना है या आउटपुट वन एम्पियर वाला CT यूज़ करना है। अब बात आती है कि मेन CT Ratio का Selection आप कैसे करेंगे। तो देखिए, इसका बेस गोल्डन रूल ये है कि आपके मोटर का जितना भी फुल लोड करंट है उसका एक रेंज हायर का CT आपको सिलेक्ट करना चाहिए। मान लीजिए आपके मोटर का फुल लोड करंट है चार सौ एम्पियर, तो ऐसे में आपको पाँच सौ बाय एक या फाइव हंड्रेड बाय फाइव की CT भी आप इस केस में सिलेक्ट कर सकते हैं। इसका डिफरेंस ऐसा पड़ेगा कि अगर आपके मोटर का फुल लोड करंट मान लीजिए चार सौ एम्पियर है और आप टू थाउजेंड बाय वन की CT लगाते हैं तो आपको एक्यूरेसी नहीं मिलेगी, क्योंकि टू थाउजेंड बाय वन के CT का मतलब ही ये होता है कि जब लाइन करंट टू थाउजेंड एम्पियर होगा तो CT आउटपुट में वन एम्पियर रहेगा। तो जब two thousand is equivalent to one ampere हो रहा है तो फोर हंड्रेड एम्पियर का जो इक्विवेलेंट है वो ज़ीरो पॉइंट समथिंग में बहुत ही छोटी वैल्यू आपको मिलेगी। तो आपको एम मीटर में जो रीडिंग होगी वो भी बहुत कम होगी, मॉनिटरिंग पर्पज़ के लिए आपको एक्यूरेसी नहीं मिलेगी। अगर आप आपके CT के अक्रॉस रिले लगा रहे हैं, कोई प्रोटेक्टिव डिवाइस लगा रहे हैं, तो उसमें भी आपको रिले की सेटिंग करने में प्रॉब्लम आएगी, रिले को करंट की मॉनिटरिंग करने में प्रॉब्लम आएगी।
तो इसलिए रूल ये बनाया जाता है कि जो भी आपके मोटर का फुल लोड करंट है उसका एक रेंज हायर का CT आपको सिलेक्ट करना चाहिए। अगर आपके मोटर का फुल लोड करंट 800 एम्पियर है तो आप 1000 बाय वन की CT लगाइए। अगर आपके मोटर का फुल लोड करंट 1500 एम्पियर है मान लीजिए, तो आप 2000 बाय वन की CT लगाइए। पर ऐसा मत करिएगा कि आपके मोटर का फुल लोड करंट 200 एम्पियर है और आप 1000 बाय वन की CT लगा रहे हैं, या मोटर का फुल लोड करंट 400 एम्पियर है और आप 2000 बाय वन की CT लगा रहे हैं। ऐसे में आपको एरर मिलेंगे, ना ही मॉनिटरिंग पर्पस सॉल्व होगा, ना ही प्रोटेक्टिव पर जो आपका सिस्टम है, जो आप प्रोटेक्शन के लिए रिले लगा रहे हैं, ना ही वो सॉल्व होगा। तो दोस्तों इस तरीके से इंडस्ट्रीज़ में डिसाइड किया जाता है कि किस रेंज का CT Ratio आपको सिलेक्ट करना चाहिए। अगर आज के वीडियोस में आपकी बेसिक अंडरस्टैंडिंग बड़ी हो, अगर आपके कुछ डाउट्स आज क्लियर हुए हो, तो मुझे कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताइएगा। मैं आपसे मिलता हूं कल ऐसे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। Good bye.